काफ़ी जगहों से डॉक्टर्स ने ये कंप्लेन किया है कि उनके पास N95 mask available नहीं है, उनके पास पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट अवेलेबल नहीं है हॉस्पिटल्स में। कुछ जगहों में देखा गया है कि डॉक्टर्स को या तो गार्बेज बैग पहन के या तो रेनकोट पहन के कोविड-19 पेशेंट्स देखना पड़ रहा है। लेकिन हॉस्पिटल अथॉरिटीज़ कहीं भी ये नहीं चाहते हैं कि ये सारा इन्फॉर्मेशन बाहर लीक आउट हो, या तो सोशल मीडिया पे या न्यूज़पेपर्स में या डिजिटल प्लेटफॉर्म्स में। सफदरजंग हॉस्पिटल में एक सर्कुलर जारी किया गया है लास्ट वीक, जहां जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप्स हॉस्पिटल्स के हैं उनके जो एडमिन्स हैं उनके सारे डिटेल्स मांगे गए हैं, जो डिटेल्स आगे फॉरवर्ड किए जाएंगे पुलिस को। सर्कुलर तो कोई जारी नहीं किया गया है एम्स में, लेकिन एम्स में वर्बली डॉक्टर्स को वार्निंग दिया गया है कि अगर आपके पास कोई ग्रीवांसेस हैं, कोई प्रॉब्लम्स हैं, तो आप इंटरनली अपने फैकल्टी मेंबर्स से, जो हेड ऑफ the department हैं, उनसे डिस्कस करें, उनको बताएं, आप सोशल मीडिया पे ना जाएं। लेकिन मेडिकल एक्सपर्ट्स हमेशा कहते हैं कोई भी पैंडमिक के टाइम पे कोई इन्फॉर्मेशन सेंसर नहीं करना चाहिए। जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है वो अगर आप सेंसर करेंगे तो लोगों तक एक अनरियलिस्टिक पिक्चर जाएगी और लोगों के जो एक्सपेक्टेशंस हैं गवर्नमेंट से वो भी अनरियलिस्टिक हो जाएंगी। डॉक्टर्स को सेंसर ना किया जाए, ये एक अपील डॉक्टर्स का है गवर्नमेंट के सामने। दूसरी चीज़ ये है, जो सिटीजन्स चाहते हैं कि जो सारा डिटेल्स है क्वारंटाइन सेंटर का हर एक स्टेट में, वो डिटेल्स का एक कंसोलिडेटेड लिस्ट निकले लोकल न्यूज़पेपर्स पे, जहां पता चले लोगों को कि अगर हमारे पास सिम्टम्स हैं, अगर कुछ लग रहा है कि कोरोना वायरस है शायद, तो टेस्टिंग के लिए या क्वारंटाइन के लिए कहाँ जाएं। बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से काफ़ी कट ऑफ हैं, जैसे अबुझमाड़ बोर्ड के जो एरिया है बस्तर में, वहाँ के जो लोग हैं उनको 3 दिन चल के आना पड़ता है वीकली मार्केट तक कि अपना जो एसेंशियल सामान है वो ख़रीदने के लिए। अगर कोई आदमी वैसे किसी इलाके से अफेक्टेड होता है तो वो कहाँ जाए अपनी टेस्टिंग कराने, कहाँ जाए क्वारंटाइन में, ये सारा डिटेल्स वहाँ के लोगों को नहीं है पता। एट the same time, जैसे एक मणिपुर में म्यांमार बॉर्डर के पास जो लोग रहते हैं, अगर उनको सिम्टम्स दिखे, अगर उनको लगे कि उनको ज़रूरत है टेस्टिंग की, वो कहाँ जाए इस लॉकडाउन में? क्या वो मणिपुर में इम्फाल सिटी जो है कैपिटल वहाँ तक जाना पड़े, या चुराचांदपुर में कोई ऐसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में ऐसी कोई सुविधाएं हैं? ये जो फार ऑफ जगहों में लोग रहते हैं उनको सबसे ज़्यादा दिक्कतें हो रही हैं लॉकडाउन में हॉस्पिटल तक पहुंचने के लिए, टेस्टिंग कराने के लिए, या एक कोई इन्फॉर्मेशन लेने के लिए क्वारंटाइन सेंटर्स रिलेटेड। ये सारा जो अगर लिस्ट एक कंसोलिडेटेड निकल जाए, एक हेल्पलाइन नंबर की जो सारे डिटेल्स है वो अगर लोकल न्यूज़पेपर्स में छप जाए, वेबसाइट्स में छपे, तो लोगों को सुविधा होगी जानने के लिए कि कहाँ जाएं। थर्डली, बहुत सारे लोगों को ये लग रहा है कि कोई एक कम्युनिटी है, कोई एक समुदाय है जो कोरोना वायरस India में फैला रही है, क्योंकि उस समुदाय के कुछ लोगों को ये इन्फेक्शन हुआ है क्योंकि उन्होंने एक ऐसा इवेंट अटेंड किया है जहाँ पे जो साउथ ईस्ट एशिया से आए हुए लोग थे, जो एरियाज़, साउथ ईस्ट एशिया एक ऐसा एरिया है, एक ऐसा रीजन है जो कोरोना वायरस से बहुत पहले ही अफेक्टेड हो चुका था, चाइना के बाद ही। वहाँ से आए हुए लोगों के साथ एक इवेंट उन्होंने अटेंड किया निज़ामुद्दीन में, और वैसे ही इन्फेक्शन फैल गया उन लोगों में। तो India में कुछ ऐसे लोग हैं जो ये इस्टेब्लिश करना चाहते हैं कि वही समुदाय के जो लोग हैं वो इस वायरस को फैला रहे हैं। ये एक डिमांड है कुछ लोगों की कि अगर देश का जो लीडरशिप है वो नेक्स्ट टाइम जब प्रेस से बात करे या नेशन को एड्रेस करे, वहाँ साफ साफ शब्दों में ये बोला जाए कि कोई एक समुदाय को आप स्टिग्मेटाइज ना करें, क्योंकि ये वायरस कोई एक समुदाय को अफेक्ट नहीं कर रही है या एक समुदाय उसको नहीं फैला रही है। अगर ये message loud and clear leadership से लोगों तक पहुँचे तो लोग जो स्टिग्मेटाइज कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे अटैक्स कर रहे हैं, फिज़िकली लोगों को अटैक कर रहे हैं क्योंकि वो लोग एक समुदाय से बिलोंग करते हैं, वो कुछ हद तक एटलीस्ट रुक सकता है। Thank you.
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।